नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से YouTube channel NRJ finance पर। आज काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो बना रहा हूं because मैं अपॉर्चुनिटी फिर से देख रहा हूं ऑटो स्टॉक्स में। ऑलरेडी ऑटो स्टॉक्स बहुत अच्छी खासी रैली दे चुके हैं। अगर आप 1 ईयर बैक जाते हो और उस लेवल को कंपेयर करो आज आकर के, जबकि लास्ट टाइम भी मैंने यही सारे स्टॉक्स इन पर डिस्कशन किया था, इनके बारे में इनके लेवल पोस्ट किए थे, वो सारे लगभग टारगेट्स, लगभग नहीं सारे टारगेट आपके मैच्ड हैं। इवन टाटा मोटर्स की भी बात करो तो 1118 वाला जो हमारा टारगेट था वो ऑलरेडी डन हो चुका है, ठीक है। और उस समय टाटा मोटर्स 750 से 800 रुपए के बीच में था। अभी फिर से चूंकि अपॉर्चुनिटी आई है, मार्केट में हल्का करेक्शन दिखा था, और ऐसे में मैं मतलब अगर आप फेस्टिव सीजन को भी कंसीडर करो, बेसिकली अक्टूबर नवंबर मंथ की जो सेल्स रहेंगी वो आपको एक तरह से आपके लिए प्रॉफिट बनाने वाली सेल्स नंबर आएंगे। और स्पेशली टू व्हीलर्स की अगर आप बात करो और फोर व्हीलर्स की, फोर व्हीलर्स में नो डाउट देखिए टाटा मोटर्स और अगर M&M में कंपेयर करो तो M&M थोड़ा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है because of luxury models. हालांकि टाटा भी कम नहीं है नो डाउट, और मारुति तो उसका एक अलग सेगमेंट ही है, तो मारुति की भी बात करेंगे इसमें तो नो डाउट आपको मतलब इनकी सेल्स चलती रहनी है and they will be last कई सालों से लीडर ही हैं और बने हैं अभी भी। तो सारे स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटी मिल रही है, जहां मन हो जैसा मन हो आप देख कर सोच समझ कर आप अपना डिसीजन ले सकते हो। बहुत ही सिंपल, बहुत ही क्लियर आप देख सकते हो। अभी टेलीग्राम चैनल, हाँ दोस्तों एक चीज और है, आप लोग कंफ्यूज मत होइए। कई लोग क्या कर रहे हैं, टेलीग्राम चैनल जो है NRJ finance केवल सर्च करते हैं और ज्वाइन कर लेते हैं। आपको लिंक देखना है और जो लिंक है टेलीग्राम चैनल का वो यहाँ पर है। मैं आपको फिर से बता देता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज मत हो उस चक्कर में। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ये है, आपको हमेशा ये वाला लिंक फॉलो करना है जो कि मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखा है। होता क्या है, लोग दूसरे लिंक में जाते हैं, केवल यही कंप्लीट यही लिंक है, लोग दूसरे चैनल में जाते हैं, उनसे कोई तो डैनी सर नाम का कोई बंदा है फ्रॉड कर रहा है, सीधा फ्रॉड कर रहा है, वो उनसे 25,000 50,000 ऐसे रुपए ले करके सीधे सीधे ब्लॉक कर देता है। तो ऐसे स्कैम से बचिए। और जो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर रहे हो, या फिर पहली बात तो मेरी तरफ से ऐसी कोई फीस ही नहीं है। और आप अगर देखना है तो ये आप देख सकते हैं 12.4 के यही सब्सक्राइबर है और आपको यही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। कोई भी आपसे रुपए मांगे, जैसे कि 5,000, 5,000, 10,000, 15,000, किसी को कोई पैसा नहीं देना है, ऐसा बिल्कुल ही मत करें, अदरवाइज आपके साथ फ्रॉड हो रहा है। बहुत सीधी सी बात है।
अब चलिए बात करते हैं। हाँ, तो इसी Telegram चैनल में मैंने पोस्ट किया था, ये आपका टाटा मोटर्स हो या फिर मारुति हो, मारुति 12,200 पे यानी 12,200 पे लास्ट टाइम पोस्ट किया था जब यहाँ पर थे हम लोग, ठीक है। सितंबर से अगस्त मंथ में आप चेक करोगे आपको मिल जाएगा। फिर हम अपने को ये 1000 पॉइंट का अपना सीधे सीधे टारगेट था, 1000 पॉइंट से ज़्यादा दे करके गया। अगेन वही अपॉर्चुनिटी बैठी है आपके हाथों में, और मेरा मानना है यहाँ से ये स्टॉक फिर से आए हमें 1000 पॉइंट दे के जाएगा। मतलब मैं अगर 12,100 पे एंट्री बनाता हूँ, definitely I will be able to get more than 1000 point, but I am taking target of only 1000 point. तो यहाँ से मतलब मजे मजे हैं इस स्टॉक में। जो करेक्शन मिलना था मेरे हिसाब से हो गया है अपने को। एक तो ये टारगेट आने वाला है 12,960 something, and then we are going to get almost 13,500 something. और डाउन साइड में अगर मान लीजिए क्या हुआ, ये स्टॉक ये ब्रेक करके नीचे क्लोज दे गया अपने को, ठीक है, नो प्रॉब्लम, बिल्कुल भी उसमें टेंशन लेने की बात नहीं है, because business is running. हाँ, अगर किसी ने FNO, जो कि मैं बोलूँगा FNO मत करो भाई, जिसको भी करना है अपना डिसीजन अपने हिसाब से लो, बट मेरे हिसाब से कैश में अगर थोड़ी बहुत दिवाली के टाइम में इन्वेस्टिंग करनी, this is good. और दिवाली के पहले भी कर देंगे तो मोस्ट प्रोबेबली दिवाली तक हमें 1000 पॉइंट्स दे सकता है ये स्टॉक। इसके बाद में अगर और टूटेगा कोई बात नहीं, मारुति कार नहीं लूंगा मैं ले लूंगा उसका स्टॉक ऑलमोस्ट 9900 के लेवल पर, ठीक है। और टूटा, परमाणु बम गिर गया, और उस समय अगर हम लोग बच गए just in case, then again I am okay to accumulate this stock almost 7100 level, but I believe ये लेवल तो नहीं मिलने वाला है मारुति जैसी स्ट्रॉन्ग कंपनी में। हाँ, अगर कुछ सडनली मार्केट में ऐसा हो जाए तो चांसेस हैं, that we can't ignore. But हाँ, अगर सारे लोग मीन्स बात वही होती दोस्तों, मार्केट जो होती है, अगर देखिए कई लोग होते हैं, अभी रिसेंट में भी मेरी बात लोगों से चली, लोगों ने बोला अरे सर मार्केट क्रैश हो रहा है भाई, मार्केट क्रैश हो रहा है, मार्केट क्रैश हो रहा है, वो एक अपॉर्चुनिटी है। बहुत सीधी सी बात है, अगर वॉर भी होता है, ईरान इसराइल जहां भी वॉर होना है, अगर कल को कुछ चीज़ें गिरेंगी तो हमें एक्युमुलेशन पे ध्यान देना है, अगर हम सभी सही सलामत हैं तो। आज वार होगा, मे बी 1 ईयर 2 ईयर चलेगा, सारी चीज़ें इम्पैक्ट होंगी, उसके बाद में फिर से कभी ना कभी तो देखिए पॉजिटिव है तो निगेटिव है, और निगेटिव है तो पॉजिटिव भी होगा। तो अगर मार्केट अभी थोड़ी निगेटिव है तो पॉजिटिव भी जाएगी, ये साइकिल है, चलती रहती है, इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और just in case short term investing पे जा रहे हैं तो भाई अपना स्टॉप लॉस आप लोग खुद से लेकर के चल सकते हैं। मेरे हिसाब से जो इसमें CBSL मेरा बनता है, यही जो ये जो लास्ट बन गया इस कैंडल का, यानी कि जो लास्ट फ्राइडे की कैंडल गई है, मारुति में ऑलमोस्ट लो बना है इसमें 11,840 का, तो यही हमारा स्टॉप लॉस इसमें बन जाएगा अगर शॉर्ट टर्म की बात करें। बट यहाँ से मुझे 1000 पॉइंट्स इसमें मारुति में दिखते हैं। बिजनेस अच्छा है, कोई पंगा नहीं है, इन्वेस्ट करते हैं, कोई चीज क्रैश होती है सडनली तो उसमें टेंशन लेने की कोई प्रॉब्लम नहीं है, because cash investing है, मंथली या वीकली एक्सपायरी नहीं है, तो ये आपके हाथ में हमेशा बना रहेगा। अब चलिए बात करते हैं टाटा मोटर्स की। टाटा मोटर्स 980 एक लेवल था अपना, वो मिला। उसके बाद में फिर 910 से लेकर के 880 तक का रेंज था, वहां भी ये स्टॉक हमें दे चुका है लेवल, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने एक्युमुलेशन किया था लगभग 980 के पास में, फिर एक यहाँ पे लेवल आया अपना, वो भी मिल गया। इसके पहले अगर आपको याद हो टाटा मोटर्स का मेरा प्रीवियस वीडियो सर्च करना, जब ये 800, 780, 800 के रेंज में था, तब मैंने 1118 का लेवल दिया था, वो भी हमारा टच हो चुका है, वहां वो हमें लेवल मिल गया है। फिर से एक अपॉर्चुनिटी बन गई है, तो अब क्या किया जाए, अपॉर्चुनिटी है, हाथ से जाने देने का मन नहीं हो रहा है दोस्तों। सो यहाँ से जो मेरा टारगेट बनता है, फिर से रिकवरी आने वाली है, 880 में भी एक बार और मिल जाए 880, और उसके बाद में फिर से हमारा एक ये लेवल बिल्कुल रेडी है, ठीक है, यानी कि मिनिमम 100 पॉइंट, then उसके बाद में ऑलमोस्ट 120 पॉइंट और एक्स्ट्रा मिलने वाले हमें 1118 वाला मेरा लेवल जो था, and after that we are going to get almost this level as well 1180। So ये सारे लेवल इसमें अचीव हो जाएंगे, that is not a problem. Tata Motors business running है, सबकी आंखों के सामने चल रहा है, डिमांड बढ़ती जाएगी फोर व्हीलर्स की, तो आप सोच लें, सोच समझ के इन्वेस्ट करें। मेरा जो अपना मानना है कि बिजनेस इनका चलने वाला है और चलता रहेगा, ठीक है। अभी बात करते हैं, मारुति हो गया, टाटा मोटर्स हो गया, अब इन्हीं दोनों में टाटा मोटर्स को स्ट्रॉन्ग जो टक्कर देता है वो है M&M। Plus यही M&M bike segment में भी टक्कर दे रहा है, HD और HD को वापस ला करके और जावा बाइक्स को। सो आयशर मोटर को ये टक्कर दे रहा है। Mahindra and Mahindra very good company, very strong company, बहुत पहले से मैं इस पे डिस्कशन करते आया हूँ। सारे लेवल्स, इवन 3000 का लेवल था वो भी अचीव हो चुका है, और जब 3000 मैंने बोला था तब स्टॉक इसी साल 2500 के उसमें रेंज में था उस टाइम पर, तो 2500 की रेंज पे था, तब मैंने बोला था 3000, ये इसमें 3000 का टारगेट आएगा, वो आ चुका है अपना, इवन 3200 3200 प्लस गया है। So now again this is opportunity दोस्तों। अगर दिवाली के उसमें देख रहे हैं, ये भी एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है 2900, इवन CMP जो है 2960, यहाँ से भी कोई इन्वेस्ट करता है मेरे हिसाब से तो ये लेवल बेस्ट है इसके लिए। ये दोनों डाउन साइड के दोनों लेवल बहुत अच्छे हैं M&M के लिए। और इसके बाद में मैं सत्य कहता हूँ सखी सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा मानो मुझे, है और की तो बात क्या, मामा निजतात से मैं डरता नहीं।
और ये हमारा आ गया लेवल। एक लास्ट लाइन में भूल गया है, समर में मैं कभी डरता नहीं कुछ, बहुत अच्छा वो I mean जो भी बोले आप, कविता थी, मुझे याद थी बट लास्ट लाइन में भूल चुका हूँ। तो हाँ, तो मैं सत्य कहता हूँ कि ये कंपनी बहुत अच्छा है और मैं डेफिनेटली इसको यहाँ पे तो मैं अपना SIP वगैरह तोड़ के मैं ले लूँगा अगर इस जगह पर आ गया ये स्टॉक, जो कि आएगा नहीं, डेफिनेटली नहीं आएगा। तो ये तो एक तरीके से बहुत मुश्किल लेवल है, I mean 99% chance है कि ये आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके पहले का एक और ये लेवल है, ये मिल सकता है अपने को अगर कुछ बहुत ज़्यादा करेक्शन आता है। बट हाँ, करंट सिनेरियो देखो तो ये आपके लिए इवन 2640 भी बहुत मुश्किल लेवल है। हाँ, यहाँ से ये मुझे लगता है स्टॉक फिर से रिकवरी लेते हुए जाएगा और यहाँ से अगर आप इसका शॉर्ट टर्म पे फिबोनाची अगर रिट्रेस करोगे तो आपको नेक्स्ट हाई जो इसका मिलेगा लगभग 3400 के आसपास का मिल जाएगा। तो ये था M&M, strong investment है और मतलब सेफ है एक तरह से, अपने कोई बिजनेस बहुत अच्छे लगते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। इंडिया is young, ठीक है, अपने यहाँ 70% से ज़्यादा जो दोस्तों जनरेशन है वो यंग है। क्या लगता है आपको साइकिल सब चलाएंगे? कतई नहीं। जो बाइक में है वो कार में जाएगा, जो साइकिल में है अभी वो एटलीस्ट बाइक में जाएंगे, जो बाइक में वो भी बाइक चेंज करते रहेंगे। तो M&M के साथ में ये दोनों जो कैंडिडेट बने हैं आपके पास, Hero Moto, TVS motor, Bajaj auto, बहुत बढ़िया कैंडिडेट है। तो चलिए बजाज ऑटो M&M से निकल के आए, लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, ये डाउन साइड के SIP levels है। इवन करंट मार्केट प्राइस से भी अपना नेक्स्ट टारगेट ये आता है, उसके पहले और एक शॉर्ट टर्म टारगेट चाहिए तो हमारा लगभग लगभग 3140 के आसपास का बैठता है। और डाउन साइड के दोस्तों ये लेवल बहुत अच्छे लेवल है SIP करने के लिए। ये मिलेगा नहीं, ये मिला तो मैं सच में अपनी सारी SIP तोड़ के लगा दूंगा, लोन लेके लगा दूंगा। और बताओ, मतलब पर्सनल लोन जो 10% में मिलता है मैं वो भी लेके लगा दूंगा। हालांकि कंडीशन भी देखी जाएगी कि स्टॉक क्यों डाउन आया है, डेफिनेटली सारी चीज़ें फॉलो की जाती हैं, ऐसा नहीं कि स्टॉक यहाँ आ गया तो बस आंख बंद करके लगा दो। पता किया जाएगा किस चक्कर में स्टॉक नीचे आता है, उस हिसाब से देखा जाएगा। अब चलिए बात करते हैं बजाज ऑटो की। So Bajaj auto last time 9600 के आसपास में ये रेंज थी और यही टाइम था अगस्त से सितंबर में। आप मेरा मैसेज चेक करोगे इसी NRJ finance channel में तो आपको मिल जाएगा कि बजाज ऑटो मैंने 9600 के आसपास में इस पे डिस्कशन किया था और उस समय मैंने 1000 पॉइंट्स की बात की थी। बहुत वो 1000 पॉइंट से तो बहुत ज़्यादा चला गया, लगभग 12,000 समथिंग चला गया, यानी मोर देन 2000 पॉइंट्स भी ये क्रॉस कर गया। सो मैं बात करूंगा फिर से, ये स्टॉक बहुत अच्छा है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है, मेरे हिसाब से मिस नहीं करनी चाहिए। इवन अगर करंट मार्केट प्राइस पे भी एंट्री बनाई जाती है then 9239 जो कि मिलने वाला नहीं है, बट स्टिल चलिए मिल जाता है, then this will be another buying level and then 8600 will be another buying level. Upside के टारगेट्स बहुत खुले हैं, बहुत रेडी टारगेट्स है, यानी 500 पॉइंट्स पर शेयर ऐसे ही मिल जाएगा। Then 1000 points पर शेयर भी मिल जाएगा आपको। ऑलमोस्ट 1300 पॉइंट यहाँ पर बने आके, यहाँ पर आपके बनते हैं 2100 पॉइंट्स फ्रॉम CMP, और यहाँ से बनते हैं आपके लगभग लगभग कितना हो गया 2700 पॉइंट्स। और थोड़ा ऊपर बढ़ोगे तो आपको लगभग लगभग 4500 पॉइंट्स भी मिल सकते हैं इस स्टॉक में। तो नज़र रखिए, इवन ये स्टॉक बहुत जल्द स्प्लिट का प्लान करने वाला है, ऐसा मुझे क्यों तो लग रहा है, क्योंकि अब प्राइस हैवी भारी भरकम हो गया है, तो यही होगा कि लिक्विडिटी और लाई जाए और उसके लिए स्प्लिट करना इनको पड़ेगा। मतलब ये डिसीजन पे डिपेंड करता है, नो डाउट। सो ये स्टॉक भी अच्छा है और सेल्स आपके सामने रहती हैं, हर जगह चले जाओ, हीरो मोटो, बजाज, TVS अच्छा खासा पिकअप कर रहे हैं, तो अपॉर्चुनिटी बैठी है, आप अपने हिसाब से डिसीजन ले लीजिए। TVS Motors की अगर मैं बात करूं, ये स्टॉक भी बहुत प्यारा है और अभी देखिए यहाँ पर एक नीचे आया था 2600 के आसपास में, ये एक्चुअली में अपॉर्चुनिटी थी, but don't know people utilized और not. But even from CMP ये जो करंट मार्केट प्राइस है 2715, यहाँ से भी ये स्टॉक 3000 कंप्लीट करेगा। जी हाँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये स्टॉक भी 3000 कंप्लीट करके जाएगा। तो अभी तो इसका ऑल टाइम हाई लगभग 2950 के आसपास में है, बट यहाँ से अगर आप इसके लेवल देख लो, केवल नॉर्मल आप अगर फिबोनाची भी ड्रा कर दो तो ये आपका 3180 का लेवल बहुत ईजिली आ जाएगा, ठीक है। और इसके पहले का जो 786 पे है वो भी आपको मिल जाएगा 2880 के आसपास का। तो देख लीजिए, स्टॉक अच्छा है, कंपनी अच्छी है, डिसीजन आपका है, आपको क्या करना है। मुझे ये स्टॉक अच्छा लगा था, मैंने सोचा let's highlight this stock, क्योंकि अपॉर्चुनिटी अपने हाथ पे है। जस्ट इन केस यहाँ से बहुत क्रैश कुछ मिला तो मुझे लगता है स्टॉक इस लेवल के नीचे तो नहीं जाएगा, 2314 के नीचे। और ये भी मुश्किल लेवल है, बहुत मुश्किल लेवल है। इसके पहले इसके नीचे ही क्लोजिंग आ जाए बहुत बड़ी बात है, यानी 2590 के नीचे क्लोजिंग भी मुश्किल है इस स्टॉक में। अच्छा स्टॉक है, अभी भी पर स्टॉक यहाँ पे देखा जाए तो 200 पॉइंट्स पर स्टॉक मिनिमम बन सकते हैं इस स्टॉक में। तो इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, इसको भी आप कंसीडर कीजिए, सारी गणित लगाइए और अच्छा इन्वेस्टमेंट इस पे बनेगा, स्टॉक अच्छा है। टाटा मोटर्स तो मैं फिर बोलता हूँ, मेरी तरफ से तो बिल्कुल हीरा हीरा कंपनी है ये। M&M ये भी हीरा है, नो डाउट। अब बात करते हैं हीरो मोटो की, हीरा से आया अपना Hero Moto. So guys, Hero Moto भी एक अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में रख के दे रहा है। दिवाली में सेल्स चल रही है। सिटीज़ की बात अवॉइड करो, मतलब जो टायर 1 टायर 2 सिटीज़ है, लेकिन अगर अभी भी आप रूरल एरिया जाएंगे या फिर जो नए नए स्मार्ट सिटी बन रहे हैं, ठीक है, डेवलपिंग सिटीज़ है, टाउन्स है, हीरो मोटो अभी भी अफोर्डेबल है और पसंद बनी हुई है लोगों की। तो दिवाली में धनतेरस के दिन इनकी भी अच्छी खासी डिमांड चलने वाली है। करंट मार्केट प्राइस से भी अगर हम कंसीडर करेंगे तो हमें ये मान के चलो आपकी एक ये लेवल है लगभग 300 पॉइंट्स मिनिमम, यानी 350 पॉइंट्स मिनिमम दिख रहे हैं यहाँ से। और इसके बाद में दिवाली आते आते मुझको इसमें लगभग लगभग 800 पॉइंट्स पर शेयर दिख रहा है। और अगर उसके बाद में कंटिन्यू करेंगे तो 1000 पॉइंट्स के ऊपर भी जा सकता है। बट यस, ये जो दो लेवल है ये बहुत अच्छे दिख रहे हैं हीरो मोटो में। तो आज की वीडियो थी इन्हीं स्टॉक्स पर। अब आप बोलोगे मैंने एक और स्टॉक मिस कर दिया है, वो है अशोक लीलैंड। तो दोस्तों अशोक लीलैंड में 217 से लेकर के 223 की रेंज बहुत अच्छी रेंज है। We can use that opportunity. थोड़े लंबे समय के लिए 1 to 3 years का एक इन्वेस्टिंग पीरियड बनाइए, उसके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है। सो Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, NRJ finance, t.me/nrjfinance। जी हाँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, केवल उसी को फॉलो करना।
आप
कोई भी पेमेंट मांगे, पैसा मांगे, किसी को नहीं देना है। और इसी के साथ में अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you.
1 दबाएं।